आपको pension के पैसे निकालने हैं, आपको ही नहीं बहुत सारे लोगों को pension के पैसे निकालने होते हैं, लेकिन वो pension निकालने का नियम नहीं जानते हैं। जैसा कि आप यहाँ देख रहे हैं कि एक पर्सन है, वो कहते हैं pf चेक करना है और उसके बाद यूएन नंबर देने के बाद कहते हैं कि pension के पैसे निकालने हैं। तो आज की इस video में मैं आपको यही बताने वाला हूँ कि कब आप अपना pension निकाल सकते हैं और कब आप pension नहीं निकाल सकते। मेरा परिचय जान लीजिए, मेरा नाम सागर है, मैं pf consultant हूँ। ये pf का बेस्ट चैनल है। यहाँ जो आपको जानकारी मिल रही है ये मैं काम करता हूँ उस बेस पे आपको जानकारी दे रहा हूँ। समझिएगा क्या होती है डिटेल। डिटेल सिंपल सी होती है कि आपके पास दो अमाउंट होते हैं, एक होता है pf का अमाउंट और दूसरा होता है pension का अमाउंट। ये जो pf का अमाउंट होता है, इस pf के अमाउंट को आप एडवांस के तौर पे निकाल सकते हैं, लेकिन pension का पैसा निकालने के लिए आप उसे कभी भी एडवांस के तौर पे नहीं निकाल सकते हैं। अगर आपकी जॉब कहीं भी चल रही है, किसी भी जगह जॉब चल रही है, तो आप pension को नहीं निकाल सकते हैं। आप pf में जो दो हिस्से होते हैं, एक तो आपका हिस्सा हो गया जिसे एम्प्लॉय शेयर बोलते हैं, और दूसरा होता है कंपनी का हिस्सा। कंपनी का हिस्सा तो फिर भी आप नहीं निकाल सकते, आप अपना हिस्सा निकाल सकते हैं, लेकिन जो pension में पैसे होते हैं वो आप नौकरी के दौरान कभी भी नहीं निकाल सकते हैं। इसके लिए आपको वेट करना पड़ता है। अगर कभी ऐसी पोजीशन आती है कि आप उस टाइम पे कहीं पे भी नौकरी नहीं कर रहे हैं और 60 दिन का समय बीत चुका है, तभी आप pension के लिए फॉर्म नंबर 10C भर के अपना पैसा निकाल सकते हैं। लोगों को क्या-क्या मिथ्स हैं वो मैं बता देता हूँ। सबसे पहला डाउट, सर जी हमने पिछली कंपनी में काम छोड़ दिया, वहाँ छोड़े हुए हमें 3 महीना हो गया है, अब तो हमें उसका पूरा पैसा निकाल के दे दीजिए। ऐसा नहीं है। अगर आपने पिछली कंपनी को छोड़ने के बाद कोई नई कंपनी ज्वाइन कर ली तो आपकी सर्विस कंटिन्यू हो गई, और सर्विस कंटिन्यू होने पे आप पुरानी कंपनी का पूरा पैसा या फिर पूरा pension नहीं निकाल सकते हैं। आपको उसे ट्रांसफ़र करके नई जगह लाना होता है, और नई जगह लाने के बाद भी आप सिर्फ और सिर्फ अगर निकालना चाहें तो अपना एम्प्लॉय शेयर निकाल सकते हैं, pension का शेयर आप नहीं निकाल सकते हैं। Pension के विड्रॉल में आपको दिखा रहा हूँ क्या-क्या पॉसिबिलिटी है। Pension के लिए सबसे पहली पॉसिबिलिटी है, आप 2 महीने तक अनएम्प्लॉयड हो गए तब आप निकाल सकते हैं। आपने 58 साल की उम्र आपकी हो गई है तब आप निकाल सकते हैं। जो pf का मेंबर है वो एक्सपायर हो गया है और उनके परिवार वाले फैमिली pension के तौर पे निकाल सकते हैं। यही 3 पॉसिबिलिटीज़ होती हैं आपको pension निकालने के लिए। जैसे pf में आपके पास अलग-अलग टाइम लिमिट है कि 5 साल बाद आप ये निकाल सकते हो, 7 साल बाद आप ये निकाल सकते हो, लास्ट, अ, ईयर ऑफ एम्प्लॉयमेंट पे आप ऐसा निकाल सकते हो। वैसा कोई भी नियम pension के लिए नहीं है। Pension के लिए बस ये 3 ही सिद्धांत हैं, या तो 2 महीने की अनएम्प्लॉयमेंट, या फिर आपकी एज कंप्लीट हो गई है रिटायरमेंट की, या फिर आप जो मेंबर हैं वो एक्सपायर हो गए हैं तो उनके परिवार वाले, अ, उसको मंथली pension के तौर पे लेने के लिए एप्लीकेशन करते हैं।
आशा करूंगा आप इस चीज़ को समझे होंगे और ये video हज़ारों लोगों को बेनिफिशियल होगी। अगर बेनिफिशियल लगे तो ज़रूर से आप चैनल को सपोर्ट कीजिए सब्सक्राइब करके, ताकि हज़ारों लोग जो इसी सवाल से परेशान हैं उन तक ये video पहुंच सके। बहुत बहुत धन्यवाद।